दोस्तो यह एक प्रेत की सची कहानी है बिहार की राजधानी पटना बाप बेटे ट्रांसपोर्ट का काम किया करते थे बाप गारी चलाता था और बेटा पैसेंजरों को उनके पास लेकर आता था था गारी में साथ साथ दोनों जाते थे वो दोनों इस्टेशन पर पटना जे था और पैसेंजर का इंतिजार कर रहे थे चार आदमी सूट बूट में तनके तयार होके उनके पास आए और उनसे कहा हमें रईस जाना है तो उन्होंने पूछा यह रईस कहां है हमें नहीं पता आप रास्ता बताओगे तो हम चल सकते हैं उन्होंने कहा ठीक है हम रास्ता दिखा देंगे भाड़ा कितना लोगे इसे करके दुनों आपस में बाते करने लगे तो पतिश सो में तक्रीमन वह राजी हो गया ठीक है तुम चलो मैं तुम्हें रास्ता दिखाऊंगा चारों वहाँ पर बैठ गए एक आगे रास्ता दिखाता हुआ आगे चल रहा था गाड़ी फूर स्पीड में दोरी जा रही थी तक्रीबन 70 किलोमेटर चलने के बाद एक सुनसान सर्थ वहाँ पर एक ने कहा गाड़ी रोको मुझे बहुत जरसे पिसाव आई है बाप ने ड्राइविंग कर रहा था गाड़ी रोक दिया बेटा पिछे बैठा हुआ था एक गाड़ी में से उतर कर बाहर पिसाव करने चला गया और पिछे जो बैठा था उसने एक धार-दार हत्यार निकाली और बाप के उपर वार चालू कर दिया बाप का सर धर से अलग हो गया बेटे ने जब यह घटना देखी तो वह आवाक रह गया और पीछे से गेट खोल कर भागने लगा जब भागता देखा तो उन चारों ने उसके बेटे का पीछा किया और दो तीन वार धार-दार हत्यार से उसके उपर कर दिया प्रतु फिर भी घणे जंगल होने के कारण उसका बेटा वहाँ छुप गया एक खेत के पीछे चारों ने गाड़ी स्टार्ट किया और वहाँ से निगल पड़े सुबह जब किसान वहाँ से गुजर रहे थे तो देखा सरकटा हुआ लास वहाँ पड़ा हुआ है तो लोगों ने पुलीस को फोन की गाउवाले ने मिलकर पुलीस को फोन की गाउवाले सब इकठा हो गए पुलीस आई कुछ दिर बाद बेटा भी मिल गया वह एक खेत में पड़ा हुआ कड़ा रहा था पर वह जिंदा था उसने सारी घटना पुलीस को बता दी पुलीस ने उसे हॉस्पिटल में एड्मिट कर वाया कुछ दिन तो ठीक ठाक बिता पर कुछ दिन बाद वहाँ बिचितर घटना है घटने लगी एक किसान अपनी बेलगाडी लेकर रास्ते से जा रहा था सुबे का समय था तक्रीबन पांच बज रहे थे उसने देखा एक सरकटा व्यक्ती रास्ते पर खरा है किसान काफी घपरा गया और बेलगाडी से कूद कर घर की तरफ भाग गया बेलगाडी छोड़ दी सुबे सुबे पांच बजे छे बजे के करीब वह इसकुल चले जाते थे पढ़ाने के लिए एका एक उनकी गारी का एकसीडेंट उसी अस्थान पर हो गया जहां पर वह सरकटा लास्त था मास्टर साहिब की मौत हो गई फिर कुछ दिन बाद वहां ऐसी कई घटना है घटी पुलिस वाले परिसान गाउवाले परिसान हर किसी से पूछा जाए तो हर कोई एक ही जवाब देता कि यहां कोई सरकटा व्यक्ति दिखाई परता है सभी परिसान हो गए कि आखिर सरकटा कम होती चली गई और बिल्कुल ही अब यह घटना समाप्त हो गई यह बिल्कुल सची घटना पर आधारित है मैंने इस घटना के विशे में पूरी जानकारी और जाग प्रताल की थी कि सची में ऐसी घटना घटी थी यह पटना से तक्रीवन 70-80 km दूर की बात है अगर आप के पास भी कोई कहानी है तो आप हमारी चैनल को भेज सकते हैं हमारे चैनल के तरब से आपको एक गिप्ट इनाम के तर पर दी जाएगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा कॉमेंट अवश्य करिएगा हम आपके कॉमेंट को पढ़ते हैं अगर आप आपका कॉमेंट हमें अच्छा लगता है और आप अच्छे-चे कॉमेंट करते हैं तो हम आपके कॉमेंट पे से भी एक विनर को चुनेंगे और हम आपको एक गिप्ट इनाम के तर पर देंगे अगली वीडियो बहुत जल्दी में लेकर आओंगा तब तक के लिए चलते है प करते हैं